नमस्कार एवरीवन, मैं हूं Ssavita Gupta, vastuconsultant, astro vastuconsultant and master numerologist. मैं आप सबके लिए इस वीडियो में 19 मई को शुक्रवार के दिन शनि जयंती है, उसके लिए रेमेडीज लाई हूं। देखिए, जो लोग भी शनि की साढ़े सती से चल रहे हैं या शनि के ढैया से निकल रहे हैं, इसके साथ साथ जिनकी शनि की महादशा या antar dasha चल रही है और जो शारीरिक, आर्थिक और मानसिक परेशानियों से जूझ रहे हैं, ये वीडियो उनके लिए बहुत काम की है। इसके साथ साथ बाकी सब लोग भी इन उपायों को कर कर अपने जीवन में शनि महाराज की कृपा को पा सकते हैं। तो शुरू करती हूं इस वीडियो में। 19 मई शनि जयंती वाले दिन आप इन उपायों को कीजिए और अपने जीवन में बड़ा, बहुत बड़ा बदलाव लाइए। देखिए, अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और इसके साथ साथ इस वीडियो के नीचे जय श्री जय शनि देव आप कमेंट कीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहला उपाय मैं आपको बताती हूँ। शनि जयंती वाले दिन आप शनि मंदिर जाइए, वहां जाकर आप शनि के बीज मंत्र ओम प्राम प्रीम प्रोम सा शनिचराय नमः इसका जाप कीजिए। इसके साथ साथ शनि चालीसा का पाठ कीजिए। शनि महाराज की असीम कृपा आप पर बरसेगी। सेकंड उपाय है कि आप शनि जयंती वाले दिन अगर हो सके तो शमी का पौधा लगाएं। एक दिन पहले उसे खरीद लें और शनि जयंती वाले दिन उसे किसी पार्क में या अपने घर में आप लगा सकते हैं और पूरे साल उसकी सेवा कीजिए। आप देखेंगे शनि महाराज की असीम कृपा आप पर बरसने लगेगी। तीसरा उपाय है कि शनि जयंती वाले दिन आप शनि से रिलेटेड चीजों का दान जरूर कीजिए। पहले तो जितनी भी लेबर क्लास है, अगर आप उसे कुछ खाना खिला सकते हैं तो बहुत ही बढ़िया है। इसके साथ साथ जैसे काला छाता हो गए, चमड़े के जूते हो गए, लोहे का सामान हो गया, सरसों का तेल, काला उड़द गरीबों में बांटिए। शनि का ये दान आपको शनि महाराज की असीम कृपा देगा और आप अपने जीवन में अबंडेंस ग्रोथ पाएंगे और आर्थिक और परेशानी, मानसिक जितनी भी परेशानियां हैं उनसे आपको बहुत सारी राहत मिलेगी। तीसरा उपाय है कि सॉरी फोर्थ उपाय है कि शनि जयंती वाले दिन आप पीपल के पेड़ पे एक लोटे में जल लेके जाइए, उसमें थोड़ा सा शक्कर मिला दीजिए, पीपल के पेड़ पे चढ़ाइए। देखिए, टाइम की बात है तो किसी भी समय कर दीजिए, इवनिंग में करेंगे तो अच्छा रहेगा। आप साथ साथ जल चढ़ाने के बाद शनिदेव से उनकी ब्लेसिंग्स मांगिए और साथ ही एक सरसों के तेल का दिया भी जला दीजिए। शनि महाराज की असीम कृपा आपको मिलेगी। लास्ट उपाय है जो बहुत ही पावरफुल है। देखिए, शनिदेव अगर इस धरती पे किसी से भी दबे हैं तो वो हैं हनुमान जी। तो संकट मोचन हनुमान जी का पाठ इस दिन करने से आपके जीवन के सारे संकट दूर होंगे और शनि महाराज की असीम कृपा आपके जीवन में आएगी।